हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे NCERT solution class 3 EVs, ठीक है, chapter 14 एंड चैप्टर का नाम है the story of food. Okay, तो हम इस चैप्टर का Question And Answer को सॉल्व करेंगे। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, what kind of work are people doing in the both the families, ठीक है, मतलब दोनों फैमिली में, ठीक है, what kind of work are people doing in both the family, यानी दोनों फैमिली में लोग किस तरह का काम कर रहे हैं, ठीक है। तो आंसर है Venu's family mother is preparing food, ठीक है, वेनु की जो फैमिली है वो क्या कर रही है, उनकी मम्मी है जो खाना बना रही हैं। Father is cleaning the floor, ठीक है, जो पिताजी हैं बेसिकली वह फ्लोर को क्लीन कर रहे हैं, साफ कर रहे हैं। All the people of the family are eating food together, ठीक है, यानी जो फैमिली है ये सारे लोग हैं उस फैमिली के साथ में बैठकर खाना खा रहे हैं। Mother and father are reading newspaper and Venu cycling, ठीक है, मदर जो हैं और फादर जो हैं वो क्या कर रहे हैं, न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं। एंड वेनू साइकिलिंग, जो वेनू है वो साइकिल को चला रही है, ठीक है। एंड रानी फैमिली, और रानी की फैमिली में क्या हो रहा है, ठीक है, रानी की family basically mother is cooking food, जो उनकी मम्मी है खाना बना रही हैं, ठीक है। Males of the family are having food and Rani is serving the food, ठीक है, जो मेल फैमिली है, ठीक है, वो क्या कर रहे हैं, खाना को खा रहे हैं और जो रानी है उनको खाना को परोस रही है, मतलब सर्व कर रही हैं। Rani and her mother are fetching water, ठीक है, यानी रानी और उनकी मम्मी पानी ला रही हैं। And Rani father is reading newspaper, and Rani के पिताजी न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 यहाँ पर दिया गया है, is your family like any one of this family, if yes like which one, how is your family like theirs, ठीक है, यानी इस तरह का आपके फैमिली में कोई है तो एक्चुअली में कौन है, ठीक है, how many your family like theirs, ठीक है, यानी आपके, आपके कितने फैमिली हैं, ठीक है। तो answer yes, my family is similar to Venu's, all of us eat meals together, ठीक है, यानी जो मेरी फैमिली है वह वेनु के फैमिली जैसी है, जो कि हम लोग पूरे फैमिली साथ में बैठकर खाना खाते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, do all the people in your family eat together, if not why, ठीक है, क्या आपके पूरे फैमिली में जो लोग, पूरे फैमिली के लोग हैं साथ में मिलकर खाना खाते हैं, ठीक है, if not, अगर नहीं खाते हैं तो ऐसा क्यों? तो आंसर है यस they do, means हाँ, जो मेरे फैमिली में सारे लोग हैं वो एक साथ ही खाना खाते हैं। ओके, क्वेश्चन फोर्थ है, who eats last in the family, ठीक है, यानी आपके फैमिली में सबसे अंतिम में कौन खाता है? तो आंसर है no one, because we eat the food together, ठीक है, कोई नहीं, हम लोग जितने लोग भी मेरे फैमिली में हैं, हमारे फैमिली में है बेसिकली साथ में ही खाना खाते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, who, who does not help in cooking food in the family and why, मतलब आपके फैमिली में कौन ऐसे हैं जो कि खाना को बनाने में हेल्प नहीं करते हैं, ओके, एंड क्यों नहीं करते हैं? आंसर है my father does not help much in cooking because he does not know to cook, ठीक है, मेरे पिताजी जो हैं जो वो खाना बनाने में ज़्यादा मदद नहीं करते हैं क्योंकि वो खाना बनाना नहीं जानते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 6 है, In the table some of the work done in the house has been mention, ठीक है, कुछ ऐसे घर लिखे गए हैं, ठीक है, इस टेबल में। Find out who does them in your house, मतलब कौन कौन उस घर में हैं, ठीक है, and who does them in your friends house, ठीक है, और कौन आपके फ्रेंड्स के घर में है, ठीक है। You can add some other work also to the list, आप कुछ और भी ऐड कर सकते हैं इस लिस्ट में, ठीक है। तो पहला है कुकिंग फूड, कौन करती हैं, मदर करती हैं, ठीक है। इन योर फ्रेंड्स हाउस, आपके फ्रेंड के घर में भी कौन करती हैं, मदर करती हैं, ठीक है। दूसरा buying things from the market, यानी मार्केट से कौन कौन चीज़ें खरीद के लाते हैं, मम्मी जी लाती हैं, फादर एंड ब्रदर लाते हैं, ठीक है। और आपके फ्रेंड फ्रेंड के घर में क्या कौन लाते हैं, मार्केट करके फादर लाते हैं, ठीक है। स्वीपिंग मतलब घर को सफाई कौन करता है, मदर एंड सिस्टर करती हैं घर की सफाई, ठीक है। और मेरे फ्रेंड के घर में कौन करती हैं, मदर करती हैं उनकी, ठीक है। क्लीनिंग द यूटेंसिल्स, ठीक है, क्लीन कौन करता है, मदर एंड सिस्टर करती हैं, और मेरे फ्रेंड के घर में मदर करती हैं, ठीक है। फिलिंग वाटर, पानी कौन भरता है, ब्रदर एंड सिस्टर भरते हैं, एंड मदर मेरे फ्रेंड के घर में मदर करती हैं, ठीक है। रीडिंग बुक्स, न्यूज़पेपर कौन पढ़ता है, एवरीवन, मतलब हर लोग मेरे घर में न्यूज़पेपर और बुक्स पढ़ते हैं, ठीक है। मेरे फ्रेंड के घर में वहाँ भी सब लोग पढ़ते हैं न्यूज़पेपर एंड बुक्स, ठीक है। Mopping the floor, mother and sister and mother, ठीक है, यानी फ्लोर को कौन साफ करता है, मदर एंड सिस्टर, और मेरे फ्रेंड्स के घर में मदर करती हैं, ठीक है। क्वेश्चन सेवन थे यहाँ पे, हु डज मोर वर्क, मतलब सबसे ज़्यादा काम कौन करता है, तो आंसर है in your house mother and in your friend's house mother, यानी दोनों माता ही होती हैं, माता जी होती हैं जो ज़्यादा काम करती हैं, ठीक है। Where does what we eat come from, ठीक है, जो हम लोग खाते हैं वो एक्चुअली कहाँ से आता है, आंसर है the names of the food items are given below, मतलब कुछ फूड आइटम्स हैं जो यहाँ पर नीचे दिए गए हैं, ठीक है। So add some more names to the list, आप कुछ और एक्स्ट्रा नेम को ऐड कर सकते हैं, ठीक है, अपने according. Draw green circle around those items that we get from plants, ठीक है, आपको ग्रीन आइटम्स को, को ड्रा करना है जो कि हमें पेड़ से प्राप्त होते हैं, ठीक है। Draw red circles around those items that we get from animals, ठीक है, हमें रेड क्रॉस करने हैं जो कि हमें एनिमल से प्राप्त होता है, ठीक है। हनी है, हनी भी एनिमल से होता है। फिश जो है रेड से क्रॉस करेंगे क्योंकि फिश क्या है, एनिमल है, ठीक है। Yogurt, egg, meat and cheese, ये सारे क्या होते हैं, एनिमल से प्राप्त होते हैं। लेकिन टर्मरिक जो हल्दी है वो पेड़ से प्राप्त होता है। कॉर्न, लीमन, कोरिएंडर, धनिया है, वो ये सब सारी चीज़ें क्या हैं, जितनी भी हरी क्रॉस हैं, ठीक है, हरे कलर से क्रॉस हैं, बेसिकली वो पेड़ से प्राप्त होते हैं। और जितने एनिमल से रेड कलर से क्रॉस हैं वो एनिमल से आते हैं, ठीक है, उस तरह का फूड। क्वेश्चन नंबर टू है, When you are sick do take any medicine which we get from plants. जब आप बीमार होते हो, ठीक है, आप कोई ऐसा दवा लेते हो जो प्लांट से बना हो, ठीक है, मतलब पेड़ से बना हो। What do you take when you get hurt, ठीक है, आप क्या करते हो अगर आपको चोट लग जाती है। हैव ए स्टोमक केस यानी हैव ए कॉफ यानी आपको खांसी आती है या आपको दांत दांत दर्द करती है तो आप क्या करते हो, ठीक, आंसर है गेट हर्ट। अगर चोट लगती है तो हम लोग अप्लाई टर्मरिक करते हैं, यानी मतलब हल्दी लगाते हैं। दूसरा हैव ए स्टोमक है कि ठीक है, अगर हमारा पेट दर्द करता है तो अजवाइन and black salt with water हम लेते हैं, ठीक है। तीसरा have a cough and cold, अगर हमें खांसी जुकाम होता है तो मिल्क एंड टर्मरिक लेते हैं, ठीक है। और चौथा है हैव ए टूथ एक, ठीक है, अगर हमारी दांत दर्द करती है तो put clove oil in a mouth, ठीक है, हम लोग लौंग को क्या करते हैं अपने मुंह में रखते हैं। ओके, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी please subscribe my channel and press the bell icon. Thank you so much.